Hello guys, this is Prachi और आज जिस मूवी की बात हम करने वाले हैं ये रिलीज हुई थी उन्नीस सौ पचानवे में और इसकी आईएमडीबी रेटिंग है seven out of ten. Guys, इस मूवी का नाम है jumanji, जो कि उस साल की सबसे बेहतरीन मूवी थी। So without wasting time let's start the video. Movie की स्टार्टिंग होती है 1869 से, जहां काली अंधेरी रात में दो बच्चे एक गेम को बॉक्स में बंद करके जमीन में गाड़ देते हैं। गाइस, ये एक शापित गेम थी जो कि ड्रम की आवाज से बच्चों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती थी। और सीन यहाँ से शिफ्ट होता है और 100 साल बाद दिखाया जाता है 1969 में, जहाँ पे उसी शहर में एलन पेरिस नाम का एक लड़का रहता था जिसे कुछ बच्चे परेशान कर रहे थे और वो उनसे बचने के लिए अपने फादर की शू कंपनी में चला जाता है, जहाँ उसे उसका दोस्त कार्ल मिलता है। वो आपस में बात कर ही रहे होते हैं कि एलन की एक गलती से फैक्ट्री की शू बनाने की मशीन खराब हो जाती है, जहाँ एलन के फादर काफी गुस्से में थे और वो एलन को सजा देने ही वाले थे, लेकिन गाइस उसका दोस्त कार्ल अपने ऊपर सारा ब्लेम लेकर उसे बचा लेता है, जहां उसका खामियाजा उसे भुगतना पड़ता है और उसे जॉब से निकाल दिया जाता है। जिसके बाद वो फैक्ट्री से निकलता है कि तभी शरारती बच्चे वहां पे आ जाते हैं और एलन को बहुत मारते हैं। जिसके बाद वो वहां से भागते हुए एक कंस्ट्रक्शन साइट पे पहुंच जाता है, जहां उसे ड्रम की आवाज सुनाई देती है। वहां देखने पे उसे एक पुराना संदूक मिलता है, जिसमें गाइस वही jumanji गेम थी जो मूवी की स्टार्टिंग में हमने देखी थी, जहां वो उस गेम को अपने साथ घर ले आता है और उसके पापा उससे बात करते हैं और कहते हैं कि उनकी फैमिली की परंपरा के अनुसार उसे बोर्डिंग स्कूल जाना पड़ेगा, लेकिन वो जाना नहीं चाहता था तो वो उनसे आर्ग्यूमेंट करने लगता है, जहां उसके फादर अपना डिसीजन चेंज नहीं करते हैं क्योंकि वो चाहते थे कि उनका बेटा अनुशासन में रहना सीख जाए। जहां उसके डैड उसे बहुत समझाते हैं पर वो नहीं समझता और उसके बाद उसके पेरेंट्स एक पार्टी में जाने लगते हैं और एलन जानता था कि उसके डैड उसे बोर्डिंग स्कूल में भेज कर ही रहेंगे, इसलिए वो घर छोड़ने का प्लान करता है। वो जैसे ही बाहर जा रहा होता है उसकी दोस्त सैरा उसे मिलती है और उसे भी ड्रम की आवाजें सुनाई देती हैं, जिसके बाद वो एलन उसे गेम दिखाता है और वो लोग खेलने लग जाते हैं। गाइस, गेम के बीच में एक ग्रीन कलर का क्रिस्टल बॉल था जिसमें सीक्रेट मैसेज लिख कर आता था और अचानक से उन्हें एक अजीब सी आवाजें सुनाई देती हैं और जैसे ही एलन अपनी चाल चलता है घड़ी की अचानक से आवाज से वो डर जाता है, जहां उसके पास से उसके हाथ से छुटकर गिर जाते हैं। जिसके बाद उस क्रिस्टल बॉल पर मैसेज लिखकर आता है कि जब तक कोई 5 या 8 नंबर नहीं लेकर आता है तब तक एलन को जंगल में फंसा रहना पड़ेगा, यानी कि गाइस तब तक एलन उस गेम में ही कैद रहेगा। एंड गाइस देखते ही देखते वो पूरी तरह से गेम में चला जाता है। सैरा बहुत ज्यादा डर जाती है, तभी चमगादड़ उस पर हमला करते हैं और वो वहाँ से भाग जाती है। दोस्तों, इस हादसे को 26 साल बीत जाते हैं और एलन के उसी घर में जूडी और पीटर नाम के दो बच्चे अपनी आंट नोरा के साथ में रहने आते हैं, दोस्तों, इन बच्चों के मॉम डैड ऑलरेडी एक एक्सीडेंट में मर गए थे, तब से ये दोनों अपनी आंट नोरा के साथ में ही रहते थे। और नेक्स्ट डे जब नोरा अपने जॉब पे चली जाती है तो दोनों बच्चे घर को एक्सप्लोर करने लगते हैं, जहां उन्हें jumanji गेम मिलती है और ये दोनों बिना रूल्स पढ़े ही गेम खेलने लग जाते हैं। पहली ही चाल में घर में काफी सारे बड़े से खतरनाक मच्छर आ जाते हैं और सेकंड चाल में शरारती बंदर आकर उनकी किचन को पूरी तरह से तहस नहस कर देते हैं। ये सब देख के वो बच्चे बहुत ज्यादा डर जाते हैं और वो वापस जाकर गेम के रूल्स पढ़ते हैं, जहाँ पे लिखा हुआ था कि गेम खत्म होने के बाद सब कुछ अपने आप ठीक हो जाएगा। जिसके बाद पीटर अपनी चाल चलता है तो पांच आता है एंड गाइस मैसेज में लिख कर आता है कि जो काफी सालों से दूर था वो अब वापस आ रहा है। तभी उन्हें कुछ आवाजें सुनाई देती हैं और वहाँ पे एक बंदा आता है जो कि पूरा आदिवासियों के लुक में था एंड गाइस ये कोई और नहीं बल्कि एलन ही था, जो कि 26 साल बाद अपने घर वापस आया था। जब उसे पता चलता है कि पीटर के पांच नंबर लाने से वो वापस आया है, वो काफी खुश होता है और वो उसे शुक्रिया भी कहता है और वो अपने पेरेंट्स के बारे में पूछता है, जहाँ सब कुछ जाने के बाद कि वही एलन है। जूडी उसे बताती है कि ये घर काफी सालों से खाली पड़ा था, जिसे अब उसकी आंट नोरा ने खरीदा है और अब वो वहाँ पे रहते हैं। जब एलन गायब हुआ था तो सबको लगता था कि वो मर चुका है और ये सुनते ही एलन बाहर की तरफ भागता है, जहाँ उसे कार्ल उसका दोस्त मिलता है, जो कि अब एक पुलिस ऑफिसर बन चुका है, जिसे वो पूछता है कि ये कौन सा साल चल रहा है कि तभी बच्चे वहाँ पे आते हैं और उसे बताते हैं कि ये उन्नीस सौ पंचानवे चल रहा है, जहाँ एलन कार्ल को पहचान लेता है कि ये उसका बचपन का वही दोस्त है जिसे उसने बचाया था, लेकिन कार्ल उसे नहीं पहचान पाता कि तभी शैतानी बंदर आकर उसकी कार को ड्राइव करके वहाँ से भाग जाते हैं और कार्ल उनके पीछे चला जाता है और एलन अपने फादर की फैक्ट्री जाता है, जो कि अब काफी ज्यादा बदल चुकी थी, वो पूरी तरह से खंडर बन चुकी थी, जहाँ उसे एक आदमी मिलता है जिससे उसे पता चलता है कि उसके फादर ने उसे ढूंढने की काफी ज्यादा कोशिश की थी, उन्होंने अपना सब कुछ दाव पे लगा दिया था, जिस वजह से उनकी फैक्ट्री भी बंद हो गई थी। दोस्तों वहाँ उसे ये भी पता चलता है कि उसके पेरेंट्स उन्नीस सौ इक्यानवे में मर चुके हैं, जिसके बाद वो उनकी कब्र पे जाता है और उसे रियलाइज होता है कि उसके फादर उसे बहुत ज्यादा प्यार करते थे, जिसके बाद वो घर जाता है और अपना पूरा पहनावा बदल लेता है और नॉर्मल इंसानों जैसा बन जाता है। गाइस वो लोग गेम को खत्म करना चाहते थे पर बिना चौथे मेंबर के ये मुमकिन नहीं था, जहां एलन अपनी चाल चलता है लेकिन गेम आगे नहीं बढ़ती। इसका मतलब ये था कि उनके चौथी मेंबर यानी सैरा को गेम में खेलना होगा, जिसके बाद वो उसके घर जाते हैं जहां सैरा नेम चेंज करके रह रही थी, बट एलन उसे पहचान लेता है और उसे सारी बातें याद दिलाते हुए कहता है कि वो ही एलन है, जिसे सुनकर सैरा बेहोश हो जाती है और वो उसे उठाकर अपने घर में ले आता है, जहां जैसे तैसे करके वो उसे गेम खेलने के लिए मना ही लेता है और वो काफी डरी हुई थी, बट गेम खेलने के बाद सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा, इसलिए वो अपनी चाल चलती है।
जिससे कि एक बहुत बड़ी और खतरनाक बेल वहाँ पे आती है और उसमें बड़ा सा फूल लगा था जो कि पीटर को पकड़कर अपनी तरफ खींचने लगती है उसे निगलने के लिए। लेकिन वहाँ पे एलन उसे बचा लेता है, जिसके बाद एलन अपनी चाल चलता है और खतरनाक सा हंटर गेम से बाहर आ जाता है। गाइस वो वहाँ एलन का शिकार करने लगता है, लेकिन एलन घर से भाग जाता है और दूसरे रास्ते से वापस घर में घुस जाता है। जिसके बाद जूडी अपनी चाल चलती है, जिससे गेम के सारे खतरनाक जानवर वहाँ पे आ जाते हैं। वो सब जान बचाकर भागने लगते हैं, लेकिन तभी एक बड़ा सा बतख उनका गेम लेके वहाँ से उड़ जाता है, जिसके बाद वो सब गेम लेने के लिए बतख के पीछे जाते हैं, जहाँ पीटर जैसे तैसे करके गेम को बचा लेता है। और वो लोग वापस आ ही रहे होते हैं कि तभी कार्ल वहाँ पे आ जाता है, क्योंकि पूरे शहर में भगदड़ मची हुई थी, यानी कि इतने सारे जानवर जो कि तबाही मचा रहे थे और उन सब के लिए कार्ल को एलन पे शक होता है और वो उसे अरेस्ट करके ले जाता है। जाने से पहले एलन ने गेम पीटर को दे दिया था, जिसके बाद अब पीटर अपनी चाल चलता है। बट गाइस वो जल्दी गेम खत्म करने के लिए चीटिंग करते हुए जानबूझकर पासे जोर से फेंकता है, जिससे कि ऐसा नंबर आए जिससे कि गेम एंड हो जाए। लेकिन गेम उनसे भी ज्यादा चालाक थी और रूल तोड़ने की सजा वो उसे देती है और वो धीरे धीरे पीटर बंदर में बदलने लगता है। और वहीं दूसरी तरफ एलन कार्ल को सब कुछ बताता है कि वही एलन है, वो उसे कन्विंस कर लेता है और कार्ल उसे छोड़ भी देता है। और वहीं वैन पिल्ट यानी कि वो शिकारी पीटर से गेम छीन लेता है और उन्हें कहता है कि एलन को अगर ये गेम चाहिए तो वो आके उससे ले जाए। एंड गाइस गेम के सारे जानवर पूरे शहर में तबाही मचा रहे थे, जिसके बाद सैरा, जूडी और पीटर शिकारी का पीछा करते हुए एक स्टोर में चले जाते हैं और जैसे तैसे करके वो उससे गेम छीन लेते हैं, जहां एलन भी पहुंच जाता है, जिसके बाद ये लोग घर आ जाते हैं और ये देखकर हैरान हो जाते हैं कि उनका घर पूरी तरह से जंगल में तब्दील हो चुका था। जिसके बाद सैरा अपनी चाल चलती है और पूरे घर में तूफानी बारिश होने लगती है। गाइस ये बारिश सिर्फ उनके घर में हो रही थी, बाहर सब कुछ पूरी तरह से ठीक था। जहां नोरा कार्ल के साथ में पहुंच जाती है और वो जैसे ही गेट खोलने की कोशिश करते हैं, गाइस गेट पानी के फोर्स से पूरी तरह से टूट जाता है और दोनों दूर जाकर गिरते हैं। यहाँ ये लोग जैसे तैसे करके बचते हुए सेफ जगह पे पहुंच जाते हैं और गाइस जैसे ही एलन अपनी चाल चलता है उसके नीचे जमीन रेत में बदलने लग जाती है और वो उसमें धंसने लग जाता है कि तभी जूडी फटाक से अपना पासा फेंकती है, जिससे कि जमीन फ्रीज हो जाती है। एलन का सर ऊपर था और बाकी शरीर नीचे लटक रहा था। सैरा भी उसे बचाते हुए फंस गई थी। तब पीटर अपनी चाल चलता है और गेम से बड़ा सा मकड़ा निकल कर आता है, जहां जूडी और पीटर उसे मारने की कोशिश करते हैं, जिसके बाद सैरा अपने मुंह से पासा फेंक कर अपनी चाल चलती है, क्योंकि गाइस वो तो जमीन में फंसी हुई थी, जिससे कि उनका पूरा घर दो हिस्से में बढ़ जाता है, जमीन टूट जाती है और वो निकल के नीचे गिर जाते हैं। साथ ही वो गेम भी नीचे गिर जाती है, जिस कारण से एलन बेल के सहारे जैसे तैसे करके नीचे जाता है और गेम को बचा लेता है। और वो जैसे ही अपनी चाल खेलने वाला था, गाइस वो शिकारी वहाँ पे आता है और एलन को गन पॉइंट पे करके हैंड्स अप करने के लिए कहता है, लेकिन एलन के हाथ में पासे थे, वो बिना कुछ कहे बड़ी चालाकी के साथ में पासे फेंक देता है, जहाँ पहले पासे पे एक लिख कर आता है और दूसरा पासा काफी देर तक लुढ़कता रहता है और फाइनली उसमें वही नंबर आता है जो उन्हें जीतने के लिए चाहिए था। कि तभी शिकारी एलन से पूछता है कि उसकी आखिरी ख्वाहिश क्या है, जहाँ एलन देख लेता है कि वो गेम जीत चुके हैं, जहाँ वो जोरों से jumanji कहता है कि तभी वो शिकारी उसे शूट कर देता है, लेकिन गन की बुलेट रिवर्स हो जाती है, जिससे कि सारी चीजें जो कि गेम से बाहर आई थी गाइस वो धीरे धीरे करके सब कुछ वापस जाने लगता है। सारे के सारे जानवर और जितनी भी खतरनाक चीजें गेम से बाहर आई थी वो सब उसमें चले जाते हैं और सब कुछ पहले जैसा हो जाता है। यानी कि गाइस एलन और सेरा 1969 में वापस पहुंच जाते हैं जहां से उन्होंने इस गेम को स्टार्ट किया था। कि तभी एलन के फादर अपनी स्पीच लेने के लिए घर वापस आते हैं जो कि वो भूल गए थे, जहां एलन उनके पास जाता है और उनके गले लगकर बहुत ज्यादा खुश होता है क्योंकि उसे रियलाइज हो चुका था कि उसके पापा उसे कितना ज्यादा प्यार करते हैं और वो अपने बैड बिहेवियर के लिए उनसे माफी मांगता है। साथ ही फैक्ट्री में हुई उस मशीन वाली घटना के लिए भी वो अपने गलती को मान लेता है और उनको सॉरी बोलता है। तो अब उसके दोस्त कार्ल को भी जॉब से नहीं निकाला जाएगा और अब सैम यानी कि उसके फादर उसे बोर्डिंग स्कूल भी नहीं भेजते हैं, जिसके बाद एलन गेम को पत्थर से बांधकर रिवर में फेंक देता है ताकि वो किसी के भी हाथ में ना लगे। गाइस सीन यहाँ से शिफ्ट होता है और 26 साल बाद दिखाया जाता है कि एलन और सैरा ने शादी कर ली है और उनका एक बेबी होने वाला है और घर पर उन्होंने क्रिसमस की पार्टी रखी हुई है, जहां वो लोग पीटर, जूडी और उनके पेरेंट्स को भी बुलाते हैं और वहां वो उन्हें देख के काफी खुश हो जाते हैं क्योंकि वो वैसे ही दिख रहे थे जैसा कि 26 साल पहले गेम की टाइमलाइन में वो थे। क्योंकि उन्होंने इस गेम को इस वक्त में नहीं खेला है इसलिए उन्हें कुछ भी याद नहीं था। जहां उनके पेरेंट्स एलन को बताते हैं कि वो एक ट्रिप पे जाने वाले हैं, लेकिन एलन उनके जाने का प्लान कैंसिल कर देता है क्योंकि गाइस एलन को पता था कि इसी ट्रिप में जूडी और पीटर के फादर मरने वाले थे और इसलिए वो उन्हें एक जॉब ऑफर करता है। तो वही दूसरी तरफ दो लड़कियों को समंदर के किनारे jumanji गेम मिलती है एंड गाइस यही इस मूवी का दी एंड हो जाता है। तो अब आप मुझे कमेंट करके ये बताएंगे कि आपको मेरा एक्सप्लेनेशन कैसा लगा। सो गाइस अगर आपको मेरी वीडियो और एक्सप्लेनेशन दोनों ही अच्छे लगे तो एक छोटा सा लाइक कर दीजिएगा और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जिससे मुझे मोटिवेशन मिले और मैं ऐसे ही अच्छे और इंटरेस्टिंग वीडियोस आपके लिए लेकर आऊँ। तो फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।